राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी YouTube channel K S Radhe Krishna Shringar में आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू कैलेंडर के अंतिम माह फाल्गुन के शुक्ल पक्ष की द्वितीया को फुलेरा दूज मनाई जाती है। इसे एक पवित्र दिन के रूप में पूजा जाता है। मथुरा वृंदावन के स्थानों पर कृष्ण मंदिरों में इस त्योहार का महत्व सर्वाधिक है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण राधा रानी संग फूलों की होली खेलते हैं। फुलेरा दूज के पर्व पर मथुरा वृंदावन के मंदिरों में भगवान श्री कृष्ण के साथ फूलों से होली खेली जाती है। इस बार फुलेरा दूज का पर्व 4 march दिन शुक्रवार को है। इस बार फुलेरा दूज पर स्वास्थ्य सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग का भी निर्माण हो रहा है। यह त्योहार बसंत पंचमी और होली के त्योहार के बीच फाल्गुन में मनाया जाता है। फुलेरा दूज को एक महत्वपूर्ण दिन के रूप में माना जाता है। इसे दोष मुक्त दिन के रूप में पूजा जाता है। जैसे किसी भी महत्वपूर्ण कार्य के लिए शुभ मुहूर्त के हिसाब से दिन एवं समय का चुनाव किया जाता है, वैसे ही इस फुलेरा दूज के पूरे दिन को शुभ माना जाता है। इस दिन किसी भी प्रकार के शुभ कार्य के लिए मुहूर्त नहीं देखा जाता। इस दिन किसी भी समय में शुभ कार्य किया जा सकता है। खासतौर पर यह दिन विवाह के लिए शुभ माना जाता है। इस दिन किसी भी समय बिना मुहूर्त के विवाह की रस्में निभाई जा सकती हैं। इस दिन घर में भगवान श्री कृष्ण की पूजा की जाती है और अपने इष्ट देव को गुलाल चढ़ाया जाता है। यह गुलाल मस्तक, गाल एवं दाढ़ी में लगाया जाता है। इस दिन मिष्ठान बनाए जाते हैं और अपने इष्ट देव एवं भगवान श्री कृष्ण को उसी का भोग लगाया जाता है। यह दिन कृष्ण से प्रेम को व्यक्त करता है। इस दिन भगवान भी अपने भक्तों को उतना ही प्रेम देते हैं। इस दिन भक्तजन अपने आराध्य देव श्री कृष्ण से भक्ति के माध्यम से जुड़ते हैं। यह दिन उत्साह के रूप में मनाया जाता है। भगवान की कृपा का अभिवादन किया जाता है। यह दिन सभी तरफ प्रेम और खुशियां बिखेरता है। फुलेरा दूज के दिन विशेष रूप से भगवान श्री कृष्ण और राधा जी की पूजा की जाती है। इस दिन आपको सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान करना चाहिए और साफ वस्त्र धारण करें। इसके बाद अपने मंदिर के पास साफ स्थान पर एक चौकी लगाएं। उस पर गंगा जल छिड़क कर साफ करें। इसके बाद चौकी पर पीले रंग का कपड़ा बिछाएं। पीले रंग का कपड़ा बिछाने के बाद चौकी को फूलों से सजाएं। इसके बाद भगवान श्री राधे कृष्ण की प्रतिमा को पंचामृत से स्नान कराएं।
पंचामृत यानी कि दूध, दही, घी, शहद और शक्कर के मिश्रण से भगवान श्री राधे कृष्ण को स्नान कराएं। उन्हें सुंदर वस्त्राभूषण से सुसज्जित करें। इसके बाद चौकी पर स्थापित करें। भगवान जी की प्रतिमा ना हो तो तस्वीर को साफ कपड़े से पोंछकर आप भगवान श्री राधे कृष्ण जी की तस्वीर को चौकी पर स्थापित करें। इसके बाद भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं। दिए के नीचे थोड़े से साबुत चावल अवश्य ही रखें और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। फिर भगवान श्री राधा कृष्ण जी को गुलाल अर्पित करें। भगवान जी के गाल पर गुलाल लगाएं और फिर राधा मैया को सुहाग की वस्तुएं जैसे कि बिंदी, चूड़ी, बिछुआ, मेहंदी, महाबर इत्यादि अर्पित करें। राधा मैया को लाल रंग की चुनरी अवश्य ही उड़ाएं। फिर थोड़े से पुष्प और साबुत चावल हाथ में लेकर भगवान श्री राधा कृष्ण जी को पुष्प अर्पित करें। अब श्री राधा कृष्ण जी को मिष्ठान का भोग लगाएं। आज के दिन घर पर ही मिष्ठान बनाकर भगवान श्री राधा कृष्ण जी को भोग लगाया जाता है। भोग लगाने के बाद यथाशक्ति राधे राधे का जाप करें। भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा राधे राधे का जाप करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण राधे राधे के जप से तुरंत ही प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान श्री कृष्ण को किसी और पूजा से इतनी प्रसन्नता नहीं होती जितना कि राधे राधे के जप से हो जाती है। पूजन के बाद भगवान श्री राधे कृष्ण जी की आरती करें। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण और राधा मैया को जो आपने गुलाल चढ़ाया है उस गुलाल से अब अपने भी मस्तक पर तिलक करें और अपने गालों पर भी लगाएं। पूजन करने के बाद अंत में भगवान श्री राधे कृष्ण से पूजा में हुई किसी भी भूल के लिए क्षमा याचना करें। आपने राधा मैया को जो सुहाग के सामान अर्पित किए हैं, दूसरे दिन उन सुहाग के सामान में से एक चीज अपने पास रख लें और बाकी सामान आप किसी सुहागन स्त्री को दान में दे दें। इस दिन मंदिरों को रंग बिरंगे फूलों से सजाया जाता है और राधा कृष्ण के प्रेम के प्रतीक के रूप में फूलों से होली खेलते हैं और एक दूसरे को फूलों के गुलदस्ते भी भेंट करते हैं। यह त्योहार वैवाहिक संबंधों को मधुर बनाने के लिए भी किया जाता है। माना जाता है इस दिन में साक्षात भगवान श्री कृष्ण का अंश होता है। इसी कारण से इस दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा का अधिक महत्व होता है। फुलेरा दूज के पर्व पर भगवान श्री राधे कृष्ण का पूजन करके उनसे होली खेलने से जीवन भी खुशियों के रंगों से भर जाता है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for Watching. Radhe Radhe.